पुरिकों में दाईत्व का एहसास भी है लोग अपना ध्यान रखते हुए दूसरों का ध्यान रखते हुए अपने रोजमरा के काम भी कर रहे हैं देश में हो रहे हर आयोजन में जिस तरह का सैयम और साथगी इस बार देखी जा रही हैं वो अभूत्पुर्वा है गणेशोत्सों भी कहीं ऑनलाइन मनाये जा रहा है तो ज़्यादातर जगहों पर इस बार इको फ्रेंडी गणेश्ची की प्रतिमा स्थापित की गई है साथियों हम बहुत बारीकिय सकर देखेंगे तो एक बात अवश्या हमारे ध्यान में आएगी हमारे पर्व और परियावरण इन दोनों के बीच एक बहुत घहरा नाता रहा है जहां एक और हमारे पर्वों में परियावरण और प्रकृति के साथ सह जीवन का संदेश छिपा होता है तो दूसरी और कई सारे पर्व प्रकृति की रक्षा के लिए ही मनाई जाते हैं जैसे बिहार के पस्चिमी चमपारण में सदियों से थारू आदिवासी समाज के लोग साथ घंटे के लोगडाउन या उनके ही शब्दों में कहें तो साथ घंटे के बरना का पालन करते हैं प्रकृति की रक्षा के लिए बरना को हो थारू समाज ने अपने परंपरा का हिस्सा बना लिया है और सदियों से बनाया है इस दोरान न कोई गाउं में आता है नहीं कोई अपने घरों से बहार निकलता है और लोग मानते हैं कि अगर वो बहार निकले या कोई बहार से आया तो उनके आने जाने से लोगों की रोजमरा की गतिविदियों से नए पैर पौधों को नुक्षान हो सकता है बरना की शुरुवात में भव्य तरीके से हमारे आदिवासी भायवेन पूझापाट करते हैं और उसकी समाप्ती पर आदिवासी परंपरा के गीत, संगीत, नुत्य जम करके उसके कारकम भी होते हैं साथियों, इन दिनों ओनम का पर्व भी धुम धाम से मनाये जा रहा है, ये पर्व चिनगम महिने में आता है, इस दोरान लोग कुछ नया खरीते हैं, अपने घरहों को सजाते हैं, पुकलम बनाते हैं, ओनम साध्या का आनन लेते हैं, तरह तरह के खेल और प्रतियूगीता साध्या भी होती हैं, ओनम की धूम तो आज दूर सुदूर विदेशों तक पहुंची हुई है, आमेरिका हो, यूरप हो, या खाडी देशों, ओनम का उल्लास आपको हर कहीं मिल जाएगा, ओनम एक इंटरनेशनल फेस्टिवल बनता जा रहा है, साथियों, ओनम हमारी कृस से जुड़ा हुआ पर्व है, यह हमारी ग्रामिन अर्थववस्ता के लिए भी एक नई शुरूवात का समय होता है, किसानों की सक्ति से ही तो हमारा जीवन हमारा समाच चलता है, हमारे पर्व किसानों के परिसम से ही रंग बिरंगे बनते हैं, हमारे अन्दाता को, किसानों की जीवन दाईनी शक्ती को बेद्यों में भी भाओध गव्रावप्रण रुप से नमण किया गया है रगवेद में मंत्र है अन्ना नाम पतैनमः अन्ना नाम पतैनमः छेत्रा नाम पतैनमः अर्थात अन्रदाता को नमन है, किसान को नमन है हमारे किसानों ने कोरोना के इस कठीन परिस्तितियों में भी अपनी ताकत को साबित किया है हमारे देश में इस बार खरीग की फसल की बुवाई पिछले साल के मुकामले 7 प्रतिशत जादा हुई है धान की रुपाई इस बार लगबग 10 प्रतिशत, दाले लगबग 5 प्रतिशत, मोटे अनाच, कोस सिरियल्स लगबग 3 प्रतिशत, उइल सीट्स लगबग 13 प्रतिशत, कपास लगबग 3 प्रतिशत ज्यादा बोई गई है मैं इसके लिए देश के किसानों को बधाई देता हूँ, उनके परिश्रम को नमन करता हूँ मेरे प्यारे देश वास्यों, कोरोना के इस कालखंड में देश कई मोर्चों पर एक साथ लड़ रहा है लेकिन इसके साथ साथ कई बार मन में ये भी सवार आता रहा कि इतने लंबे समय तक घरों में रहने के कारण मेरे छोटे-छोटे बालमित्रों का समय कैसे बित्ता होगा और इसी से मैंने गांदिनगर की Children University जो दुन्या में एक अलग तरह का प्रयोग है भारत सरकार के महिला और भालविकास मंत्रा ले शिक्षा मंत्रा ले शुक्ष्व लगू और मध्यमुद्योग मंत्रा ले इन सभी के साथ मिलकर हम बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं इस पर मन्थन किया चिंतन किया मेरे लिए ये भावत सुखत था लापकारी भी था क्योंकि एक प्रकार से ये मेरे लिए भी कुछ नया जानने का नया सिखने का अवसर बन गया साथियों हमारे चिंतन का विशय था खिलोने और विशेश कर भारतिय खिलोने हमने इस बात पर मंधन किया कि भारत के बच्चों को नए नए टॉइस कैसे मिले भारत टॉइ प्रोडक्शन का बहुत बड़ा हब कैसे बने वैसे मैं मन की बात सुन रहे बच्चों के माता पिता से शमा माँगता हूँ क्योंकि हो सकता है उन्हें अब ये मन की बात सुनने के बाद खिलोनों की नई नई डिमान सुनने का शायद एक नया काम सामने आ जाएगा साथियों खिलोने जहां एक्टिविटी को बढ़ाने वाले होते हैं तो खिलोने हमारी आकांग्शाओं को भी उड़ान देते हैं खिलोने किवल मन ही नहीं बहनाते खिलोने मन बनाते भी हैं और मकसद गढ़ते भी हैं मैंने कहीं पढ़ा कि खिलोनों के सबंद में गुरुदेव रविद्रना टेगोर ने कहा था कि बेश्ट वो होता है जो इनकम्प्लीट हो ऐसा खिलोना जो अधूरा हो और बच्चे मिलकर खेल खेल में उससे पुरा करें गुरुदेव टेगोर ने कहा था कि जब वो छोटे थे तो खुद की कलपना से घर में मिलने वाले सामानों से ही अपने दोस्तों के साथ अपने खिलोने और खेल बनाया करते थे लेकिन एक दिन बच्चपन के उन मौज मस्ति भरे पलों में बड़ों का दखल हो गया हुआ ये था कि उनका एक साथी एक बड़ा और सुन्दर सा विदेशी खिलोना लेकर आ गया खिलोनों को लेकर इतराते हुए अब सब साथी का ध्यान खेल से जज़ादा खिलोने पर रह गया हर किसी के आकर्षन का केंद्रा खेलने रहा खिलोना बन गया जो बच्चा कल तक सबके साथ खेलता था घुल मिल जाता था खेल में डूब जाता था वो अब दूर रहने एक तरह से बाकी बच्चों से भेद का भाव उसके मन में बैट गया महेंगी खिलोने में बनाने के लिए भी कुछ नहीं था सिखने के लिए भी कुछ नहीं था यानि कि एक आकरशक खिलोने ने एक उत्कुरुष्ट बच्चे को कहीं दबा दिया छिपा दिया मुर्जा दिय इस खिलोने ने धन का, संपती का, जरा बड़पन का प्रदर्शन कर लिया, लेकिन उस बच्चे की क्रियेटिव स्पिरिट को बढ़ने और समरने से रोक दिया। खिलोना तो आ गया, पर खेल खत्म हो गया, और बच्चे का खिलना भी खो गया। इसलिए गुरुदेव कहते थे कि खिलोने ऐसे होने चाहिए, जो बच्चे के बच्चपन को बाहर लाएं, उसकी क्रियेटिविटी को सामने लाएं। बच्चों के जीवन के अलगरत पहलू पर खिलोनों का जो प्रभाव है, इस पर राष्टिय शिक्षा निती में भी बहुत ध्यान दिया गया है। खेल खेल में सीखना, खिलोने बनाना सीखना, खिलोने जहां बनते हैं, वहां के विजीट करना, इन सब को करिकुलों का हिस्सा बनाया गया है। साथियों, हमारे देश में लोकल खिलोनों की बहुत समृद्ध परंपरा रही है। कई प्रतिभाशाली और कुशल कारीगर हैं, जो अच्छे खिलोने मनाने में महारत रखते हैं। भारत के कुश ख्षेत्र, टॉय क्लस्टर्स, यानि खिलोने के केंदर के रूप में भी विक्षित हो रहे हैं। जैसे काणाटक के राम नगरम में चन्ना पत्ना, आंधर प्रदेश के कृष्णा में कॉंडापली, तमिलनाडु में तेंजोर, असम में धुबरी, उत्रप्रदेश का वारा नसी, कई ऐसे स्थान हैं, कई नाम गिना सकते हैं। आपको यह जानकर आश्यरे होगा कि ग्लोबल टॉइ इंडिस्टी सात लाग करोड रुपियों का इतना बड़ा कारोबार, लेकिन भारत का हिस्सा उसमें बहुत कम है। अब आप सोचिए कि जिस राष्ट के पास इतनी विरासत हो, परंपरा हो, विवितता हो, युवा आबादी हो, क्या खिलोनों के बाजार में उसकी हिस्सेदारी इतनी कम होनी हमें अच्छा लगेगा क्या। जी नहीं, ये सुनने के बाद आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। स्रीमान सीवी राजू है, उनके गाउं के अतिक कुपक का टॉइस एक समय में बहुत प्रचलित थे, इनकी खासियत ये थी कि खिलोने लकडी से बनते थे, और दूसरी बात ये कि इन खिलोनों में आपको कहीं कोई एंगल या कौन नहीं मिलता था, ये खिलोने हर तरफ से राउन होते थे, इसलिए बच्चों को चोड की भी गुंजाश नहीं होती थी, स्रीवी राजू ने एतिक को पक्का टॉइस के लिए अब अपने गाउं के कारीदरों के साथ मिलकर एक तरफ से नया मुमेंट शुरू कर दिया है, बहतरीन क्वालिटी के एतिक को पक्का को बापश ला दिया है, खिलोनों के साथ हम दो चीजे कर सकते हैं, अपने गौरव शाली अतीद को अपने जीवन में फिर से उतार सकते हैं और अपने स्वर्णिम बविशकों भी समार सकते हैं, मैं अपने स्टार्ट अप मित्रों को हमारे नए उद्यमियों से कहता हूँ Team Up for Toys आईए मिलकर खिलोने बनाए अब सभी के लिए लोकल खिलोनों के लिए वोकल होने का समय है आईए हम अपने युहाओं के लिए कुछ नए प्रकार के अच्छी क्वालिटी वारे खिलोने बनाते हैं खिलोना वो हो जिसकी मवजूदगी में बचपन खिले भी खिल खिलाए भी हम ऐसे खिलोने बनाएं जो परियावरण के भी अनुकुल हो साथियों इसी तरह अब कंप्यूटर और स्पार्ट फोन के इस जमाने में कंप्यूटर गेम्स का भी बहुत ट्रेंड है ये गेम्स बच्चे भी खेलते हैं बड़े भी खेलते हैं लेकिन इन में भी जितने गेम्स होते हैं उनकी थिम्स भी अधिकतर बाहर की ही होती है हमारे देश में इतने अइडियाज है इतने कंसेप्ट्स है बहुत सम्रुद्ध हमारा इत्यात रहा है कि हां हम उन पर गेम्स बना सकते हैं मैं देश के युवा टैलेंड से कहता हूँ आप भारत में भी गेम्स बनाईए और भारत के भी गेम्स बनाईए कहा भी जाता है Let the games begin तो चलो खेल शुनू करते हैं साथियो आत्म निर्भर भारत अभियान में Virtual Games हो Toys का सेक्टर हो सबने भहुत महत्वपुर्ण भूवी का निभानी है और यह उसर भी है जब आज से सो वर्स पहले असयोग अंदोलन शुरू हुआ तो गांदी जी ने लिखा था कि असयोग अंदोलन देश वाशियों में आत्म सम्माम और अपनी शक्ति का बहुत कराने का एक प्रयास है आज जब हम देश को आत्म निर्भर बनाने का प्रयास कर रहे हैं तो हमें पूरे आत्म इस्वास के साथ आगे बढ़ना है हर क्षेत्र में देश को आत्म निर्भर बनाना है असयोग अंदोलन के रूप में जो बीज बोया गया था उसे अब आत्म निर्भर भारत के वटवरुक्ष में परिवर्तित करना हम सब का दाइपभ है मेरे प्यारे देशवासियों भारतियों के इनोवेशन और सॉलूशन देने की क्षमता का लोहा हर कोई मानता है और जब समर्पन भाव हो समवेदना हो तो ये शक्ती असीम बन जाती है इस महने के सुरुवात में देश के युवाओं के सामने एक एप इनोवेशन चैलेंज रखा गया इस आत्मनिर्भर भारत एप इनोवेशन चैलेंज में हमारे युवाओं ने बढ़ चटकर के हिस्सा लिया करीब साथ हजार एंट्री जाई उसमें भी करीब करीब दो तिहाई एप्स टीर टू और टीर थ्री शहरों के युवाओं ने बनाए है ये आत्मनिर्भर भारत के लिए देश के भविश के लिए बहुत सुबसंकेत है आत्मनिर्भर एप इनोवेशन चैलेंज के रिजर्ट देकर आप जरूर प्रभावित होंगे काफी जाँच परक के बाद अलग-लग केटेगरी में लगबग दो दरजन एप्स को एवर्ड भी दिये गए हैं आप जरूर इन एप्स के बारे में जाने और उनसे जुड़े हो सकता है आप भी ऐसा कुछ बनाने के लिए प्रेरित हो जाए इनमें एक एप है कुटू की कीड्स लर्निंग एप ये छोटे बच्चों के लिए ऐसा इंट्रक्टिव एप है जिसमें गानों और कहानियों के जरिये बात बात में ही बच्चे में साइन्स में बहुत कुछ सिख सकते हैं इसमें एक्टिविटीज भी है खेल भी है इसी तरह एक माइक्रो ब्लॉगिंग प्रेटफॉर्म का भी एप है इसका नाम है कू के डबलो कू इसमें हम अपनी मात्रु भाषा में टेक्स वीडियो और आ युवाओं के बीच काफी पॉपिलर हो रहा है एक एप है आस्क सरकार इसमें चैट बोर्ड के जरिये आप इंट्रेक कर सकते हैं और किसी भी सरकारी उजना के बारे में सही जानकारी हासिल कर सकते हैं वो भी टैक्स आडियो और वीडियो तीनों तरीकों से यह आपकी बड इतनी के लरीज बन की इस सारा हिसाब यह एप रखता है और आपको फिट रहने के लिए मोटिवेट भी करता है मैंने कुछ ही उदार दिये हैं कई और एप्स ने भी इस चैलेंज को जीता है कई बिजनेस एप्स हैं गेम्स के एप्स हैं जैसे इज इक्वल टू, बुक्स एक्सपेंस, जो हो वर्क प्लेस, FTC टालेंट, आप इनके बारे में नेट पर सर्च करिए, आपको बहुत जानकरी मिलेगी, आप भी आगे आएं, कुछ इनोवेट करें, कुछ इंप्लिमेंट करें, आपके प्रयास, आज के छोटे-छोटे स्टार्ट अप्स कल बड़ी- बड़ी कंपनिया नजर आती है न, बेबी कभी स्टार्ट अप हुआ करती थी, प्रिये देश्वासियों, हमारे यहां के बच्चे, हमारे विद्यार सी, अपनी पूरी क्षमता दिखा पाएं, अपना सामर्थे दिखा पाएं, इसमें बहुत बड़ी भूमी का नुट्रेशन मन्त के रूप में मनाये जाएगा, नेशन और नुट्रेशन का बहुत गहरा सबंद होता है, हमारे यहां एक कहावत है, यथा अन्नम तथा मन्नम, यानि जैसा अन्न होता है, वैसा ही हमारा मानसिक और बौधिक विकास भी होता है, एक्सपर्स कहते हैं कि शीशू को घर्व में और बच्वन में जितना अच्छा पोशन मिलता है, उतना अच्छा उसका मानसिक विकास होता है, और वो स्वस्त रहता है, बच्चों के पोशन के लिए भी उतना ही जरूरी है कि मा को भी पूरा पोशन मिले, और पोशन या का मतलब कि इतना ही नहीं होता कि आप क्या खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं, कितनी बार खा रहे हैं, इसका मतलब है आपके शरीर को कितने जरूरी पोशक तत्व, नुट्रियन्स मिल रहे हैं, आपको आयन, कैल्सम मिल रहे हैं या नहीं, सोडियम मिल रहा है या नहीं, विटा important aspects है nutrition के इस आंदोलन में people participation भी बहुत जरूरी है जन भागीदारी ही इसको सफल करती है पिछले कुछ वर्षों में इस दिशा में देश में काफी प्रयास किये गए हैं खास कर हमारे गावां में इसे जन भागीदारी से जन आंदोलन बनाये जा रहा है पोशन सप्ता हो पोशन मां हो इनके माद्यम से जादा से जादा जागरूपता पैदा की जा रही है स्कूलों को जोडा गया है बच्चों के लिए प्रतियोगीताएं हो उनमें एवर्नेस बढ़े इसके लिए भी लगाता प्रयास जारी है जैसे क्लास में एक क्लास मॉनिटर होता है उसी तरह नुट्रिशन मॉनिटर भी हो रिपोड कार्ड के तरह नुट्रिशन कार्ड भी भी आयोजित की जाएगी और साथ ही एक मिन कॉम्पिटिशन भी होगा आप खुद पार्टिसिपेट करें और दूसरों को भी मोटिवेट करें साथियों अगर आपको गुजरात में सरदार वल्लभाई पटेल के स्टेची ओफ यूनिटी जाने का आउसर मिला होगा और कोवीड के बाद जब वो खुलेगा और आपको जाने का आउसर मिलेगा तो वहाँ एक यूनीक प्रकार का नूट्रेशन पार्क बनाया गया है खेल खेल में ही नूट्रेशन की शिक्षा आनन प्रमूत के साथ वहाँ जुरूर देख सकते हैं साथियों भारत एक विशाल देश हैं खान पान में धेर सारी विवित्ता हैं हमारे देश में छे अलग-अलग रूतियें होती हैं अलग-अलग खेत्रों में वहाँ के मौसम के हिसाब से अलग-अलग चीजे पैदा होती हैं इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर है कि हर खेत्र के मौसम, वहाँ के स्थानिय भोजन और वहाँ पैदा होने वाले अन, फल, सबजियों के अनुसार एक पोशक, nutrient-rich diet प्रान बने, अब जैसे मिलिट्स, मोटे अनाज, रागी है, जवार है, ये बहुत अप्योगी पोशक आहार है एक भारतिय कृशिकोश तयार किया जा रहा है, इसमें हर एक जिले में क्या-क्या फसल होती है, उनकी nutrition value कितनी है, इसकी पूरी जानकारी होगी ये आप सब के लिए बहुत बड़े काम का कोश हो सकता है, आईए, पोशन महा में पौश्टिक खाने और स्वस्त रहने के लिए हम सभी को प्रेदित करें, प्रिये देशवासियों, बीते दिनों, जब हम अपना स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे, तब एक दिल्चस्प अब रख्षावलों के, दो जाबाज किरधारों की, एक है सोफी और दूसरी विदा, सोफी और विदा इंडियन आर्मी के श्वान है, डॉग्स है, और उन्हें चीफ आफ आर्मी स्टाप कामन्डेशन कार्ट से सम्मानित किया गया है, सोफी और विदा को ये सम्मानित ली किकले इनौने अपने देश की रक्षा करते वोए अपना कर्तव्य बक्खुवी निभाया है हमारी सेनाओं में हमारे स्भुक्षाबलों के पास ऐसे कितने अनी बादूर स्वान है डॉक्स हैं जो देश के लिए जीते हैं और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं कितने ही बंधमाकों को कितनी ही आतंकी साजिसों को रोकने में ऐसे डॉक्स ने बहुत एहम भूमिका निभाई है कुछ समय पहले मुझे देश की सुरक्षा मे डॉक्स की भूमिका के बारे में बहुत विस्तार से जानने क्यों बिला कई किससे भी सुने एक डॉक बलराम ने 2006 में अमरनात यात्रा के रास्ते में बड़ी मात्रा में गोला बारुत खोज निकाला था 2002 में भावना ने आईडी खोजा था आईडी निकालने के दोरान आतंकियों ने विस्पोट कर दिया और स्वाम शहीद हो गए दो तीन वर्स पहले 36 गड के बीजापूर में CRPF का स्निफर डॉग क्रेकर भी आईडी ब्लास्ट में शहीद हो गया था कुछ दिन पहले ही आपने शायद टीवी पर एक बड़ा भाव करने वाला दरश्य देखा होगा जिसमें बीड पुलीस अपने साथी डॉग रॉकी को पुरे सम्मान के साथ आखरी विदाई दे रही थी रॉकी ने तिन सो से जादा केसों को सुलजहने में पुलीस की मदद की थी डॉग की डिजास्टर मेनेजमेंट और रिश्क्यू मिस्सन्स में भी बहुत बड़ी भूमिका होती है भारत में तो नेशनल डिजास्टर डिस्पॉंस फोर्स एंडी आरेफ ने ऐसे दरजनों डॉग को स्पेशली ट्रेइन किया है कही भूकम पाने पर इमारत गिरने पर मलवे में दबे जीवित लोगों को खोज निकालने में ये डॉग्स बहुत एक्सपर्ट होते हैं साथियो मुझे यह भी बताया रहा कि इंडियन ब्रीड के डॉग्स भी बहुत अच्छे होते हैं बहुत सक्षम होते हैं इंडियन ब्रीड में मुधोल हाउंड है हिमाचली हाउंड है ये बहुत ही अच्छी नशले हैं राजपलायम कन्नी चिप्पी पर आई और कुमबाई भी बहुत शांदार इंडियन ब्रीड है इनको पालने में खर्ज भी काफी कमाता है और ये भारतिये माहोल में डले भी होते हैं अब हमारी सुरक्षा एजेंशियों ने भी इन इंडियन ब्रीड के डॉक्स को अपनी सुरक्षा दस्ते में सामिल कर रही है पिछले कुछ समय में आर्मी, CISF, NSG ने मुधोल हाउंड डॉक्स को ट्रेन करके डॉक्स कोड में सामिल किया है CRPF ने कॉंबाई डॉक्स को सामिल किया है, इंडियन काउंसिल अफ अग्रिकल्चर रिसर्च भी भारतियन नस्लके डॉक्स पर रिसर्च कर रही है, मक्सद यही है कि इंडियन ब्रीड को और बहतर बनाये जा सके और उपयोगी बनाये जा सके आप इंटरनेट पर इनके नाम सर्च करिए, इनके बारे में जानिये, आप इनकी खुबसूरती, इनकी क्वालिटी देखकर हरान हो जाएंगे अगली बार जब भी आप डॉक्स पालने की सोचें, आप जरूर इन में से ही किसी इंडियन ब्रीड के डॉक्स को घर लाए कुछ दिनों बाद 5 सितंबर को हम सिक्षक दिवस मनाएंगे, हम सब जब अपने जीवन की सफलताओं को, अपनी जीवन यात्रा को देखते हैं, तो हमें अपने किसी ने किसी सिक्षक की याद अवश्याती है, तेजी से बदलते हुए समय और कोरोना के संकट काल में, हमारे शिक्षकों के सामने भी समय के साथ बदलाव के चुनवति रखती है, मुझे खुशी है कि हमारे शिक्षकों ने इस चुनवति को नकेवल स्विकार किया, बल्कि उसे अवसर में बदल भी दिया है, पढ़ाई में तक्रिका जादा से जादा उप्योग कैसे हो, नए तरीको को कैसे अपनाए चात्रों को मदद कैसे करें यह हमारे शिक्षकों ने सहजता से अपनाया है और अपने स्टूडन्स को भी सिखाया है आज देश में हर जगह कुछ न कुछ इनोवेशन हो रहे हैं शिक्षक और छात्र मिलकर कुछ नया कर रहे हैं मुझे वरोसा है जिस तरह देश में राष्ट्रिय शिक्षानिति के जर्ये एक बड़ा बड़ला होने जा रहा है हमारे शिक्षक इसका विलाब छात्रों तक पहुँचाने में एहम भूमिका निभाएंगे साथियों और विशेशकर मेरे सिक्षक साथियों वर्थ 2022 में हमारा देश स्वतंत्रता के 75 वर्ष का परव मनाएगा स्वतंत्रता के पहले अनेग वर्षों तक हमारे देश में आजादी का जंग उसका एक लंबा इतिहास रहा है इस दोरान देश का कोई कौना ऐसा नहीं था जहां आजादी के मतवालों ने अपने प्राण नियोशावर न किये हो अपना सर्वस्व त्याग न दिया हो ये बहुत आवशक है कि हमारी आज की विड़ी हमारे विद्यार्थी आजादी की जंग हमारे देश के नायकों से परिचीत रहे उसे उतना ही मैसूस करें अपने जीले से अपने ख्षेत्रे में आजादी के अंदोलन के समय क्या हुआ कैसे हुआ कौन सह समय तक देश के लिए जेल में रहा ये बाते हमारे विद्यार्थी जानेंगे तो उनके व्यक्तितों में भी इसका प्रभाव दिखेगा इसके लिए बहुत से काम किये जा सकते हैं जिसमें हमारे सिक्षकों का बड़ा दाइक है जैसे आप जिस जिले में हैं वहां समय तक जो आजादिय का जंग चला उन्हादिय के जंग में वहां कोई घटना गटी है क्या इसे लेकर विद्यार्थिवे से रिशर्च किरवाई जा सकती हैं उसे स्कूल के हस्त लिखीत अंके के रूप में तैयार किया जा सकता हैं आपके शहर में स्वतंतरतां अंदोलन स से जुड़ा को स्थान हो तो छात्र छात्राओं को वहां ले जा सकते हैं कि वो आजादी के 75 वर्ष में अपने ख्षेत्र के 65 नायकों पर कवीताइं लिखेंगे नाट्य कथाइं लिखेंगे आपके प्रयास देश के हजारों, लाखों अनसंग हिरोज को सामने लाएंगे अगर हम सामने लाएंगे आजादी के 75 वर्ष में उन्हें याद करेंगे तो उनको सच्ची सरधाजली होगी और जब 5 सितंबर को सिक्षक दिवस मना रहे हैं तब मैं मेरे सिक्षक साथियों से जुरूर आग्रह करूंगा कि वे इसके लिए एक माहुल बनाएं सब को जोड़ और सम मिलकर के जुट जाएं मैरे प्रिये देश्वाशियों देश आंज जिस विकास यात्रा पर चल रहा है इसकी सफलता सुखत तभी होगी जब हरे एक देश्वाशी इसमें शामिल हो इस यात्रा का यात्री हो इस पत का पतीक हो इसलिए ये जरूरी है कि हर एक देश्वासी स्वस्त रहे, सुखी रहे और हम मिल करके कोरोना को पुरी तरह से हराएं। कोरोना तभी हरेगा जब आप सुरक्षित रहेंगे, जब आप दोगज की दुरी मास्क जरूर ही इस संगल्प का पुरी तरह से पालन करेंगे। आप सब स्वस्त रहे, सुखी रहे, इनी सुब कामनाओं के साथ अगली मन की बात में फिर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। चाहे, झ्याे, मत कामनाओं की बात मिलेंगे, सब मिलेंगे, सुखी रहे थेंगे की चांवे경 nächstenustain oggi